तो हेलो दोस्तों, आ गए एक और नए वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक और नए प्रोग्राम के बारे में। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर बहुत कुछ लिखा हुआ है। तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि यहाँ पर क्या-क्या लिखा गया है और ये प्रोग्राम में करना क्या है। तो चलिए आइए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है एक class string pop is designed to handle string related operations, यानी कि ये जो क्लास आपका बनाया गया है स्ट्रिंग ओपी, उसको बनाया गया है स्ट्रिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। Some members of the class are given below, यहाँ पर मेंबर्स वगैरह दिया गया है। क्लास नेम दिया हुआ है स्ट्रिंग ओपी और उसके बाद दिया गया है जो है वो वेरिएबल टीएक्सटी। जो आप देख पा रहे हैं, ये जो टीएक्सटी है वो एक स्ट्रिंग वेरिएबल है जिसमें आप स्टोर करने वाले हैं वो स्ट्रिंग जिसको कन्वर्ट करना है। और यहाँ पर मेंबर फंक्शन दिया गया है कुछ, तो आइए देखते हैं क्या क्या मेंबर फंक्शन है। तो यहाँ पर दिया गया है सबसे पहले स्ट्रिंग ओपी, जो कि एक कंस्ट्रक्टर है जो क्लास के नाम से ही बनाया जाता है और जिसमें वेरिएबल्स को इनिशियलाइज किया जाता है। तो यहाँ पर स्ट्रिंग ओपी कंस्ट्रक्टर है। और उसके बाद है यहाँ पर वॉइड रीड स्ट्रिंग, और ये वाला जो मेथड है उसमें क्या होगा कि आपका स्ट्रिंग जो आपको इनपुट लेना है वो आप इस वाले मेथड में लेंगे, यानी कि टीएक्सटी में कोई वैल्यू अगर आपको इनपुट लेना है तो आप वॉइड रीड स्ट्रिंग वाले मेथड में लेंगे इनपुट। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कैर case convert ऐसे, यहाँ पर जो आपका मेथड एक और दिया हुआ है case convert, उसमें क्या होगा कि आपको एक कैरेक्टर भेजा जाएगा इस वाले मेथड में और उसको आपको कन्वर्ट करना होगा केस, उसका केस को कन्वर्ट करना होगा, केस को कन्वर्ट करना होगा अकॉर्डिंगली। अगर मान लीजिए आपका कैपिटल लेटर है तो आपको स्मॉल लेटर में करना होगा और स्मॉल लेटर है तो कैपिटल लेटर में करना होगा। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वॉइड सर्कुलर कोड, तो ये वाला एक और मेथड है और इसमें ही मेन काम होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, to decode the string by replacing each letter by converting it to opposite case, यानी कि आपका अगर कैपिटल लेटर में है तो स्मॉल लेटर में करना होगा। And then by next character in circular way, यानी कि अगर आपका मान लीजिए ए है तो उसके बाद वाले यानी कि बी वो प्रिंट कराना है, जो आप एक नया स्ट्रिंग बनाएंगे उसको प्रिंट कराना है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए देखते हैं इसको एक्लिप्स में। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर मेथड्स नाम से एक पैकेज बनाया गया है और यहाँ पर import java dot util dot star public class string OP जो क्लास दिया गया था वहाँ पर क्लास बना दिया गया है यहाँ पे। और आप यहाँ पर ध्यान दिए होंगे कि यहाँ पर मैंने पहले ही लिख दिया scanner S is equals to new scanner system dot in, जो कि हम लोग ये जो public static void main main जो मेथड है उसके अंदर लिखते थे। लेकिन अभी हम लोग को मेन मेथड के बाहर एक मेथड के अंदर इनपुट लेना है, इसलिए ज़रूरी है कि स्कैनर का जो हम लोग ऑब्जेक्ट बना रहे हैं वो मेन फंक्शन के बाहर बनाएं। आप ये मेन फंक्शन के अंदर भी इस्तेमाल कर सके, इसलिए मैंने इसको स्टैटिक बना दिया है, ठीक है। तो आइए देखते हैं, ये जो मेन फंक्शन है उसको अभी रहने देते हैं, उसके बाद जो क्या-क्या सब मेथड है वो पहले देख लेते हैं। चलिए आइए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर string T X T new string दिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर string T X T new string बोल के दो वेरिएबल को डिक्लेयर किया गया है। और यहाँ पर जो आपका एक स्ट्रिंग ओपी नाम से जो लिखा हुआ है, क्लास के नाम से जो बनाया गया, वो आपका कंस्ट्रक्टर है। और ये वाला जो आप देख पा रहे हैं, ये आपको प्रोग्राम के स्टार्टिंग का जो क्वेश्चन था उसी में बता दिया गया था कि ये वेरिएबल का इस्तेमाल करना है आपको इनपुट लेने के लिए। लेकिन यहाँ पर मैंने जो एक और वेरिएबल है उसको लिया है ताकि नए वाले जो स्ट्रिंग बनाने वाले हैं हम लोग उसको स्टोर कर सकें। और जो आपका यहाँ पर स्ट्रिंग ओपी बोलकर एक कंस्ट्रक्टर है उसके अंदर हम लोग इनिशियलाइज करने वाले हैं। तो टी एक्स टी जो स्ट्रिंग है उसको हम लोग नल से इनिशियलाइज कर दिए और न्यू स्ट्रिंग जो एक और स्ट्रिंग है उसको भी नल से इनिशियलाइज कर दिए हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि void read string, void read string में आपको क्या करना था, आपको इनपुट लेना था कि आप किस वाले स्ट्रिंग को कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि मैंने एक मैसेज दे दिया है इंटर द स्ट्रिंग, और यहाँ पर लिखा है T X T is equals to S C dot next line. तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, जो नॉर्मली स्ट्रिंग को इनपुट लेने का तरीका होता है वही लिखा है, एक मैसेज दिया है कि अपने स्ट्रिंग को एंटर करो और उसके बाद T X T is equals to S C dot next line, जो कि आपको मालूम ही है। तो उसके बाद यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर char case convert char S. तो ये वाला वो फंक्शन है जिसमें आपको एक कैरेक्टर भेजा जाएगा और उसको आपको कन्वर्ट करके देना होगा। उसका जो केस है यानी कैपिटल है तो स्मॉल और स्मॉल है तो कैपिटल, ठीक है। तो वही यहाँ पर करना है। और आप इसका रिटर्न टाइप देख रहे हैं, यहाँ पर कैर लिखा हुआ है, वो इसका रिटर्न टाइप है, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं ये वाले जो मेथड है उसके अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है। तो इसके अंदर लिखा हुआ है सबसे पहले if character dot is upper case S, यानी कि जो एस में स्टोर है, जो कैरेक्टर आपका एस में स्टोर है वो अगर अपर केस में यानी कि कैपिटल लेटर में है तो हम लोगों को रिटर्न करना है character dot to lower case, यानी कि जो एस में आपका कैरेक्टर स्टोर है उसको लोअर केस में कन्वर्ट कर कर हम लोग को रिटर्न कर देना है। तो अगर ये वाला कंडीशन मान लीजिए ट्रू हो जाता है तो पहले बार में वो रिटर्न कर जाएगा।
और ये मेथड से बाहर निकल जाएगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये वाला रिटर्न करेगा, यानी कि ये वाला कंडीशन फॉल्स हुआ तब जाके ये वाला रिटर्न कंडीशन आएगा, रिटर्न वाला जो मैंने स्टेटमेंट लिखा वो रन करेगा। और अगर ये ट्रू हो जाता है तो ये पहली बार में रिटर्न हो जाएगा, फिर ये मेथड से ही बाहर निकल जाएगा। तो मान लीजिए अगर आपका जो कैरेक्टर आपने भेजा है वो अपर केस में नहीं, यानी कि कैपिटल लेटर में नहीं है, तो उसको क्या करना है कि उसको लोअर केस में, यानी कि जो लोअर केस वाला जो कैरेक्टर है उसको आपको अपर केस में कन्वर्ट कर देना है। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं character dot to upper case, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद आइए देखते हैं क्या है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वॉइड सर्कुलर कोड, जो आपका एक और मेथड था जो वो, वो आ गया मेन मेथड, जो आपका मेन मेथड यानी कि क्या है, जो मेन रोल प्ले करने वाला वो मेथड आ गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने एक कैरेक्टर वेरिएबल लिया है एच, जिसका इस्तेमाल करने वाले हैं हम लोग कैरेक्टर को उठाने के लिए एक एक करके, ठीक है। तो और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि L is equals to T X T dot length, यानी कि यहाँ पर जो आपका एक L variable है उसमें जो स्ट्रिंग है आपका टी एक्स टी में स्टोर, उसमें कितना नंबर ऑफ कैरेक्टर स्टोर है वो आपको यहाँ पर L में उठा लेना है, यानी कि उठा लेना है, यानी कि भेज देना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि for int i is equals to zero, i less than L, i plus plus. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर आपका एक जो फॉर लूप है वो ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है और लेस देन एल, यानी कि आपको तो मालूम ही होगा कि पोजीशन जो होता है एक स्ट्रिंग का वो ज़ीरो से स्टार्ट होता है और जो उसका लेंथ है वो लेंथ माइनस वन तक चलता है। तो वही किया है मैंने, ज़ीरो से स्टार्ट किया और एल माइनस वन तक ये लूप चला दिया है। और h is equals to T X T dot caret I, T X T जो डॉट कैरेट आई क्या कर रहा है, यहाँ पर एक एक कैरेक्टर यानी कि ज़ीरो जब आई का वैल्यू ज़ीरो है तो ज़ीरोथ इंडेक्स वाला जो कैरेक्टर है उसको एच में उठा रहा है और यहाँ पर चेक कर रहा है if h is equals to equals to Z और h is equals to equals to capital Z, यानी कि स्मॉल जेड और कैपिटल जेड। तो यहाँ पर क्या कर रहा है, यहाँ पर ये एक काम कर रहा है, क्या कर रहा है, आपको मालूम ही होगा कि जेड जो होता है वो लास्ट अल्फ़ाबेट होता है, ठीक है, लास्ट लेटर होता है। तो Z के बाद तो और अगर मान लीजिए आपका S की वैल्यू आप एक और आगे बढ़ाते हैं तो वो कुछ और ही रिटर्न कर देगा, लेकिन यहाँ पर आपको सर्कुलर कोड है तो यहाँ पर मान लीजिए अगर आपका Z आ जाता है तो आपको A return कर देना है, Z आ जाता है तो A return कर देना है। जैसे कि यहाँ पर A आता है तो उसके अगला वाला B आता है, फिर B आता है मान लीजिए तो उसके अगला वाला C, फिर D आता है तो फिर उसके अगला वाला E, उस तरह से आपको चेंज करते रहना है। तो लास्ट में अगर मान लीजिए आपको कोई कैरेक्टर उसमें जैसे कि ए बी जेड था तो Z के बाद तो कुछ होता नहीं है, तो Z के बाद आपको क्या रिटर्न कर देना है, A। तो यहाँ पर वही है, अगर आपका मान लीजिए स्मॉल z होता है या कैपिटल Z होता है तो ये आपको तो मालूम ही होगा कि स्मॉल z और कैपिटल Z जो है उसका S की वैल्यू, S की वैल्यू अलग-अलग होता है। S की वैल्यू तो मालूम ही होगा आप लोगों को, जो इंटीजर वैल्यू रहता है कैरेक्टर का, वो अलग अलग होता है। तो इसलिए यहाँ पर अलग अलग डिनोट करना पड़ा। जो अगर स्मॉल है तो उसके लिए वैल्यू अलग है और कैपिटल है तो उसके लिए वैल्यू अलग है। तो h is equals to case convert char, ये जो case convert आपने ये ऊपर मेथड लिखा था उसी का इस्तेमाल कर रहे हैं हम लोग। case convert के अंदर हम लोग पास कर दे रहे हैं क्या, ये कैरेक्टर हम लोग एक्सप्लिसिटली इसको कन्वर्ट कर रहे हैं h minus twenty five. H minus twenty five करने से क्या हो रहा है कि जो आपका h का जो इंटीजर वैल्यू है वो अपने आप ही, जब आप माइनस का साइन यहाँ पर लगा रहे हैं तो वो अपने आप ही उसका इंटीजर वैल्यू दे दे रहा है और इंटीजर वैल्यू को माइनस कर रहा है ट्वेंटी फाइव से, यानी कि इंटीजर वैल्यू में से ट्वेंटी फाइव माइनस कर दे रहा है। यानी कि आपका मान लीजिए वन ट्वेंटी आया तो z जो स्मॉल z होता है उसका एस की वैल्यू 120 होता है और जो उसका a होता है उस 120 माइनस ट्वेंटी फाइव करने से क्या हो जाएगा, a मिल जाएगा उसको, आपको तो मालूम ही होगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, 120 माइनस ट्वेंटी फाइव करने से आपको a मिल गया, स्मॉल वाला a, और स्मॉल वाला a को ये वाले मेथड में पास किया और ये वाले मेथड में स्मॉल पास करने से क्या हुआ, उसको कैपिटल कर दिया। तो h में अब क्या स्टोर हो गया, कैपिटल हो गया। और मान लीजिए अगर आपका h का वैल्यू कैपिटल Z रहता है तो यहाँ पर 90 माइनस ट्वेंटी फाइव करेगा तो ए पे पहुँच जाएगा, यानी कि 65 पे। कैपिटल ए का वैल्यू जो एस की वैल्यू होता है वो 65 होता है। तो यहाँ पर वही किया है, h minus twenty five करने से क्या हुआ कि आपका जो कैरेक्टर है उसका डायरेक्टली एस की वैल्यू उठाया, यानी कि कैपिटल जेड है तो 90 उठाया, 90 माइनस ट्वेंटी फाइव करने से 65 हुआ और 65 इसका एस की वैल्यू है ए का। और ये एक्सप्लिसिटली हमने बता दिया है कि जो यहाँ पर इंटीजर वैल्यू आ रहा है उसको तुम कन्वर्ट कर दो कैरेक्टर वैल्यू में, यानी कि 60 जो 65 जो हुआ उसका कैरेक्टर वैल्यू यहाँ पर स्टोर किया गया तो कैरेक्टर में कन्वर्ट कर दिया गया। तो यहाँ पर ए स्टोर हो गया, तो ए यहाँ पर कैपिटल ए भेजा गया, यहाँ पर case convert के अंदर आया और उसको कन्वर्ट कर दिया स्मॉल लेटर में। तो आइए उसके बाद देखते हैं क्या है। उसके बाद यहाँ पर एल्स कंडीशन में मैंने क्या लिखा है, h is equals to char case convert h plus one. तो यहाँ पर ये क्या हो रहा है, यहाँ पर ये हो रहा है अगर मान लीजिए आपका इफ कंडीशन ट्रू नहीं होता है, आपका मान लीजिए ए बी सी डी कुछ भी आ रहा है जिसके बाद कोई कैरेक्टर अल्फ़ाबेट अवेलेबल है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि case convert जो आपका एक मेथड है उसके अंदर एच प्लस वन, यानी कि case convert के अंदर आपका एच पहले भेजा जा रहा है, यानी कि कैपिटल है कि स्मॉल है, उस हिसाब से एच का जो वैल्यू है, एच का वैल्यू भी क्या बोले, जो एच के अंदर जो कैरेक्टर स्टोर है उसको चेंज कर दे, यानी कि मान लीजिए अगर यहाँ पर अपर केस है तो लोअर केस कर दे रहा है और लोअर केस है तो अपर केस कर दे रहा है। फिर उसके बाद उसके साथ प्लस वन कर रहा है, तो प्लस वन करने से क्या हुआ कि कैपिटल हो, मान लीजिए स्मॉल था तो कैपिटल हो गया, और कैपिटल होने के बाद जब आप प्लस वन कर रहे हैं तो उस हिसाब से उसका एस की वैल्यू प्लस हो रहा है, और यहाँ पर एक्सप्लिसिटली आप बता दे रहे हैं कि इसको इसका कैरेक्टर वैल्यू हमको दो, तो एच में उसका कैरेक्टर वैल्यू स्टोर हो जा रहा है उसके एस की वैल्यू के मुताबिक।
और ये वाला जो एल्स कंडीशन ख़त्म हो गया। और उसके बाद क्या है, देखिए new string is equals to new string plus H. तो हम लोग यहाँ पर क्या कर, करते जा रहे हैं, ये जो एक न्यू स्ट्रिंग वेरिएबल हम लोग ऊपर लिया था, इनिशियलाइज किया था नल से, उसमें हम लोग स्टोर करते जा रहे हैं उसके मुताबिक एच का वैल्यू। और उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं system dot out dot print L N your string, एक मैसेज दे दिया और यहाँ पर प्रिंट करा दिया न्यू स्ट्रिंग, फिर ब्रैकेट वगैरह क्लोज कर दिए हैं, ठीक है। तो चलिए आइए अब मेन मेथड देख लेते हैं क्या है। तो एक सेकेंड, तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं public static void main string A R G S जो आपका ये मेन मेथड है, उसके अंदर हम लोग जो क्लास नेम है उसका एक ऑब्जेक्ट बनाया हमने A A is equals to new string O P, और उससे हमने कॉल क्या क्या किया, जो A A dot read string, यानी कि जो जो वॉइड मेथड है, वॉइड मेथड यानी कि जिसका रिटर्न टाइप वॉइड है, यहाँ पर रिटर्न टाइप कैर वाले को कॉल नहीं करना है और जो वॉइड वाला है उसको कॉल करना है। तो हमने यही किया है, यहाँ पर A A dot read string को कॉल किया है और A A dot circular code को कॉल किया है। तो उस, इसको करने से क्या हुआ कि आपका रीड स्ट्रिंग में आपका इनपुट हो गया और सर्कुलर जो कोड है उसमें आपका जो आपने प्रोग्राम बनाया है वो काम कर गया। तो चलिए आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पर डालते हैं वही एग्जाम्पल जो दिया हुआ था, एक सेकंड ये क्या हो गया, तो आइए उसको डालते हैं, ए बी था जेड था, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बी सी ए आ गया। तो आप कुछ भी डाल सकते हैं। अभी मैं आप लोगों को एक स्मॉल जेड डाल के दिखाता हूँ क्या होता है। तो मान लीजिए जेड ए बी, तो यहाँ पर उस हिसाब से आप देख पा रहे हैं ए बी सी हो गया, ठीक है। तो स्मॉल वाला जो जेड था उसके रेस्पेक्टिव स्मॉल ए आया, तो उसको कन्वर्ट किया कैपिटल में और आपका कर दिया रिटर्न ए बी सी। तो आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए तब तक के लिए बाय।